इंस्पेक्टर FBR का इंतहान किस तरह का होगा, क्या पेपर पैटर्न का आपको पता है, क्या 80% क्वेस्टन्स डिपार्टमेंट से आते हैं, एक्ट में से आते हैं, कौन-कौन से एक्ट से सवाल आएंगे, 20% जर्नल नालेज होता है, 80% डिपार्टमेंटल एक्ट्स और ओडिन्स के उपर क्वेस्टन्स आते हैं, क्या ये बात दरुस्त है, बहुत से आपके सवाल, बहुत से आपकी क्यूरीज, इंस्पेक्टर रेविन्यू, इंलेड रेविन्यू, इंस्पेक्टर FBR के उपर मेरी आज की वीडियो गोर्ष से सुन दीजएगा, बहुत सी चीज़े आपको बताऊंगा, आपकी आज की ये वीडियो बहुत कारामद होने जा रही है, असलाम अलेकुम वीवर्ज, मैं हूर अजा बखारी और आप देख रहे हैं, बखारी स्पीक्स यूट्यूब चैनल, तो आल का बटन दुवाना बहुत जरूरी है, तो देखिए अपने सवालों को जरा गोर्ष से सुनते जाईगा, जो आप कमेंट्स में मुझे सवाल करते हो, उनहीं के उपर बेस्ट मेरी वीडियो गोर्ष से देख लें, क्या सर 80% क्वेस्टन्स FBR के इंटर्नल एक्ट्स और आते हैं, बिल्कुल नहीं, जी ऐसा बिल्कुल नहीं है, आपको पता नहीं कहां से ये सलेबस मिल गया, बहुत से बचे मुझे मुझे मैसिज भी कर रहे होते हैं, बहुत से बचे मुझे पिक्स भी जो आ रहे होते हैं, जी ओर्डिनेंस फलाँ, तो देखिए आपके ये सा Academics आपके टेस्ट होने है, Academics में आपने किस तरह से क्या कारकदगी की हुई है, जो जो बच्चे जिस जिस सब्जेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं, eligibility criteria होता है, वो आपने पहले ही आप उसी के मताबिक आ रहे हो, तो इसलिए थोड़ी से questions ज़रूर आते हैं department के मतलब का आपको से सवाल आएंगे, ये सारी के सारी चीज़ें खुद साखता होती हैं, और पिछले तजरूरे की बिना पे कुछ चीज़ें लोग define कर लेते हैं, और बहुत से बच्चे फिर आप मुझे कहते हैं, आईडियाज होते हैं, कभी भी पेपर बाहिर नहीं आते हैं, ना किसी आम पब्लीकली अशात होते हैं, ना ही पब्लीश होते हैं कहीं पे और ना ही कहीं पे अवेलेबल हैं, ये सारे के सारे खुद साखता बनाए होते हैं, आईडियाज के मताबिक, क्या हमें तमाम एक्ट्स याद करने पड़ेंगे, किस आउडियन्स से कितने questions आएंगे, बहुत स जो हैं, डिपार्टमेंट के मतलका, उनका सिर्फ नाम तक आपको पता हो, या ये पता हो किस साल में लागू हुआ था, इसके इलावा आपको section of law जो होते हैं, उनका बिलकुल भी, आपको कोई question नहीं आगा, ना आपसे पूछा जाएगा, गोर से सुन लें, मैंने जो notes बन percent clear paper होगा, आपका गोर से सुन लें, बहुत से बचे कहते हैं कि सार आपने act नहीं दिये, फ़लानी दिर देखिये, ये जो act होते हैं, पुतर ही, आपने जब training करनी होती है, फिर आपको पढ़ाए और सिखाए जाते हैं, उससे पहले आपका act और audience का कोई तल्लुक नहीं है, department ने आपको सिखाना होता है, department में आने के बाद अपने officers को ये चीज़ें बतानी और सिखानी होती है, एक private candidate जो college से, university से पढ़ के आ रहा है, उसको audience और acts का क्या पता है, इसलिए वो सवाल नहीं आते, 24-5 सवाल आना कोई ऐसी बात नहीं है, इसका मतलब यह नहीं है कि आप सारे के सारे law और act पढ़ने शुरू कर दो, नहीं, fail हो जाओगे, गोर से सुनते जाओ, सर बहुत सी websites पे आ रहा है, ये 80 और 20% का फार मुला के 80% questions department से हैं, और 20% questions सिर्फ general knowledge के हैं, तो कया ये दुरूस्त है, बिल्कुल नहीं दुरूस्त ही, मैंने बार बार आपको बता द हो, ऐसा कुछ नहीं है के 80% questions department से आ जाएं, क्या कोई भी बंदा किसी भी department को before time जानता होता है, बिल्कुल नहीं, जब वो उस department में आएगा, उसमें काम करेगा, तब ही उसको उस department का पता चलेगा, या ट्रेनिंग करेगा, या सर्व करेगा, आपने ना सर्व किया, ना ट्र रिस्त भी दी हुई है, वो बुक्स आप ले आओ, उनसे तैयारी करो, नोट्स के मताबिक, तरीका कार के मताबिक आपने आपको तैयार करो, आप इंशाला कामयाब हो जाओगे, हमें कितना time study करना चाहिए, ideal study के लिए कितना time देना चाहिए, तो देखिए, आपको कम पांच छे घंटे तो जरूर पढ़ना चाहिए, ग्रेड 16 है, अच्छी पोस्ट है, FBR है, यूनिफर्म जॉब है, डिपार्टमेंट अच्छा है, इसलिए आपको अच्छी तरह से महिन करनी चाहिए, पढ़नी चाहिए, आप एक time table बना लो, एक schedule बना लो, आपको physically भी fit हो आले, नमाज पढ़े, आला ताला से मदद मांगे, आप इंशाला कामयाब हो जाओगे, जो जो बुक्स आपको बताई हैं, जो जो तरीका कार बताया हैं, जो टॉपिक्स बताया हैं, वो सारे के सारे आप तयार कर लो, आप इंशाला कामयाब हो जाओगे, कोई ऐसा issue ही नह नमबर का Federal Public Services Commission Multiple Chess Questions घौर से सुन ले उसमें क्या-क्या होगा किस किस तरह से होगा कौन-कौन से टॉपिक आएंगे उसका कितना टाइम होगा 20 120 मिनट 2 घंटे 100 MCQ Federal Public Services Commission Multiple Chess Questions बहुत से सवाल बहुत सी फील्ड में से दुनिया के किसी भी मौज़ू से आ सकते हैं उसके उपर हमने डिफाइन किये हुए है 98 टॉपिक उन्हीं टॉपिक में से इन्शाला टाला पेपर आएगा वो नोट्स आप ले सकते हो कितने नमलों वाला सर पास होता है जल्दी से बता दें तो देखिये आप मैं आपको बार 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 बता चुका हूं फिर से बता देता हूं ये डिपेंड कर रहा होता है कितने candidates है और कितनी seats है उसके हिसाब से merit बन जाता है मिसाल के तोर पर 300 seat फूरे पाकिस्तान के लिए मैं एक मिसाल दे रहा हूँ 300 seat है फूरे पाकिस्तान के लिए इंस्पेक्टर FBR की मिसाल के तोर पर तो उसके लिए interview maximum double बंदों को बॉला लेंगे 600 बंदों को इंट الرव के लिए बला लेंगे कैंडिडेट्स, पासिंग कैंडिडेट्स और वकेंसिस के उपर, उस हिसाब से मेरिट बनता है, आपने अपना अलबता 100% देना है, आपने अपना पूरी एफ़र्ट करनी है आउटपुट 100% देना है विकाज पूरे पाकिस्तान से लोग आए वे हैं हर बन्दा कंपीट कर रहा है, हर बन्दे ने मेहनत की हुई है, बहुत से आप मेंसे बचे कहते हैं अगर सब जल्दी से मुझे भुक बना दें जल्दी से मुझे नोटस बिजवा दें, मैंने त्यारी करनी है दो को मेरा पेपर है, माशालला और भई, मैं आपको बार बार बता चुका हूँ स्टडी एक मुकमल प्रासस है, उस प्रासस में से आपने गुजरना होता है आपने ये सारी चीजें एक प्रासस करना होता है ड्यू प्रासस, लोग 6-6 महीने से बैठे हुए हैं साल साल से बैठे हों डेड़ डेड़ साल से बैठे हों मसलसल पढ़ रहे हैं जो जो इमतहान आता है वो इमतहान देते जाते हैं उसमें कावियाब हो जाते हैं अगर उसमें विक्तफा नहीं किया कोई अच्छी बहतर आई है मजीद पढ़ते रहते हैं जॉब हासल करने के बा की गेम नहीं होती फिर आप फेल हो जाते हो और ब्लेम गेम शुरू कर देते हो कि जनाब पाकिस्तान में होता ही ऐसा है जी फुला हो गया जी सफारष चल लगी जी रिशिवट चल लगी या जितने नपर होना था वो पहले ही हो जुगा है ये सारे के सारे लेम एक्सक्यूजिस होती है और आप लोग मैं सखत इलफाज इस्तमाल करता हूँ नकमे लोगों के ये काम होते हैं बाद में ऐसे कहते हैं जिन बच्चों ने जो बच्चे हो चुके होते हैं बहुत गरीब घरों के महिंती उनसे जागर पूछों के कितनी सफारष और कितने पैसे दिये बही वो तो चारेश काबल ही नहीं है कि वो पैसे दे सकें सफारच करवा सकें तो इसलिए आपके अंदर जितनी अबिलिटी होगी वो आप कामयाब हो जाओगे लैसालिल इंसानी इल्ला मासा आ जो जितनी मेहनत करेगा वो पालेगा ये रबे काइनात का हुकम है तो इसलिए आप महनत करो और ये चीज़े स्टडी मसलसल प्रसेस किया करो एक टाइम टेबल एक शेडियूल बना लो उसके बाद जी आपका अगला सवाल क्या हम इंस्पेक्टर FBR बनके पुलीस में आ सकते हैं बतौर इंस्पेक्टर कनवर्ट हो सकते हैं बतौर इंस्पेक्टर ट्रांसफर करवा सकते हैं बिल्कुल नहीं जी आप पुलीस में बतौर इंस्पेक्टर ट्रांसफर नहीं करवा सकते वो एक अलग डिपार्टमेंट है ये एक अलग डिपार्टमेंट है वो वफाकी है ये सुबाई है पुलीस जो है इसलिए आप इसमें नहीं आ सकते उसकी job description और है इसकी job description और है उसका criteria और है इसका criteria और है इसकी training और है इसका law and order और है situation और है उसका department और है उसनोंने revenue पे काम करना है इनोंने crime पे काम करना है nature of job totally different है तो आप police में नहीं आ सकते जी आप उधर ही काम करोगे अलबता आगमने पुलीस में आना हो जब इंस्पेक्टर की सीट्स आएं तो आप उसमें अपलाई करो थ्रू प्रस्स पब्लिक सरस्कमिशन में से गुजरो रिटन, फिजिकल, वाईवा, हार चीज़ से गुजरो फिर आप इंस्पेक्टर भरती हो, फिर आप वहाँ से इधर आ सकते हो थ्रू डिपार्टमेंटल परमिशन, उसके इलावा आप पुलीस में नहीं आ सकते पेपर पैटरन सर कैसा होगा, फिर से वही सवाल तो देखिए, मैंने आपको डिटेल के साथ बता दिया कि मेरे नोट्स आप खरीज सकते हो, 98 टॉपिक हैं उसी के मताबग पेपर पैटरनों को उससे आप तैयारी करो तो यह थी जी मेरी आज की वीडियो के इंस्पेक्टर FBR या इंलेंड डैविन्यू किस तरह से खुद मस्रूफित होती है, इसलिए मैं वीडियो नहीं बना सका अब इंशाला कुशिश करूँगा, जू जू मेरे पास टाइम बचता जाता है मैं वीडियो बना के आपके साथ शेयर करता रहूँ जो जो जॉब्स चल रहे हैं, उस मेरी वीडियो आती रहेंगी इस इस बी पे आती रहेंगी, इंस्पेक्टर एफ बियार पे, रेंजर्स पे जो जो जॉब्स चल रही हैं, जी डी पाइलिट पे, मेरी वीडियो आती रहेंगी इंशाला मिलते हैं किसी एक लीडियो में जी अपना और अपनी खांदन का धेर सरा ख्याल रखेगा तिल देन टेक केर अलाफीज एंड गुडबाई पाकिस्तान जिन्दबाई